आज के इस वीडियो का टॉपिक है टाइप ऑफ इसकिन लीजन हमारी बाड़ी पर डिफरेंट टाइप के इरॉप्शन होते हैं और हर एक इरॉप्शन का अपना एक अलग नेम होता है उनके कुछ पिक्यूलियर सिम्टम्स उनके उच पिक्यूलियर क्राक्टर्स के बेसिक ब आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको प्राइमरी लीजिन का एक टाइप बताने वाली हूं जिसका नाम है मैक्यूल सो मैक्यूल इस फ्लैट सरकम्स्क्राइब लीजिन शोइंग चेंज इन कलर विदाउट चेंज इन इस कंसिस्टेंसी मैक्यूल आर नॉन पैल्पेबल दे आर 0.5% 1 cm in a size, discoloration may be brown, blue, red, hypopigmented और may be hyperpigmented मतलब कि यह जो मैक्यूल है यह flat होता है हमारे skin पे जो यह होगा मैक्यूल यह flat होगा और इसका size कितना होगा 0.5 से 1 cm जैसे कि आप देख सकते हो इसमें brown colored मैक्यूल दिखाएगा है मैने बताया था है इनका color differ करता है यह brown, blue red, hypopigmented, hypopigmented कैसे भी हो सकते हैं जैसे कि इसमें bakers navis, freckles, fixed drug eruptions, cafe alloth spot यह सब brown colored मैक्यूल में आते हैं यह cafe alloth spot है यह neurofibromatosis के patients में देखने को जरूर मिलता है ठीक है इसका एक main feature है next है blue colored मैक्यूल जैसे कि Mongolian spot में होता है blue navis में होता है और अगर कोई ink से tattoo बन बन बाता है तो उसमें भी जो tattoo है वो कैसा होता है उसको हम फील तो नहीं कर सकते है it is not palpable वो उसको में बोलेंगे it is a macule ठीक है so यह different type के होता है जैसे कि अभी हमने पढ़ा brown वाले now अभी हमने देखा कि blue colored के spots कैसे होते है in the next में आपको बता हूँगे red colored macules किस किस में आते है so drug eruptions अग secondary syphilis जो होता है उसका secondary syphilis में भी red colored macules हम हमें देखने को मिलते हैं ठीक है so आपको यह point ढखना है कि जो flat है 0.5 से 1 cm के है they are macules hyper pigmented में आप देख सकते हो tinea versi color ठीक है so tinea versi color it is a fungi infection ठीक है जो कि आपको इस तरीके से photo में दिख रहा होगा कि इस तरीके से होता है so guys अगर आपको यह वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो मुझे comment section में जरूर बताना और अगर आप और वीडियो तेखना चाहते हो just like papule, patches, plague and so many more skin eruptions so अगर आप उनकी वीडियो चाहते हो तो मुझे comment section में जरूर बताना और बहुत सारे like करना at least I want कि इस वीडियो पर आप लोग 10 likes दो ही दो because I know बहुत कम likes आ रहे हैं nowadays मेरी वीडियो पर but I want कि आप लोग बहुत साई like करो चैनल को subscribe करो बहुत ही interesting and helpful videos आपके लेकर आने वाली हो ठीक है so thank you so much